Retro Studies में आप सभी का स्वागत है। आज हम क्लास इलेवेंथ के हॉर्नबिल बुक से The Adventure स्टोरी पढ़ेंगे जो कि जयंत नार्लिकर द्वारा लिखा गया है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। इस कहानी को जयंत नार्लिकर बहुत इंफॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग फॉर्म में लिखे हैं। इस कहानी में जयंत नार्लिकर जो हैं वो परफेक्ट कॉम्बिनेशन हिस्ट्री और साइंस के बारे में स्टूडेंट्स को बता रहे होते हैं। हम लोग इसमें देखते हैं कि एक हिस्टोरियन होता है जिसका नाम प्रोफेसर गायतोंडे होता है और किसी तरह से वो टाइम ट्रेवल करके पास्ट में पहुंच जाते हैं। जब पास्ट में पहुंचते हैं तो वो एक्सपीरियंस करते हैं कुछ ऐसी चीजें जो कि कभी पहले उन्होंने एक्सपीरियंस नहीं किया होता है। वो अपने आप को मुंबई शहर में पाते हैं और वो शहर ऐसा होता है जो कि वो कभी विटनेस नहीं किए होते हैं। अगर प्रेजेंट में देखा जाए मुंबई को तो वो बिल्कुल अलग है। इसको अगर कंपेयर किया जाए पास्ट से तो बहुत ज्यादा डिफरेंस देखने को मिलता है और वो चीज यहाँ पे प्रोफेसर गायतोंडे को देखने को मिल जाता है। वो विक्टोरिया टर्मिनस स्टेशन पे उतरते हैं और वहाँ पे वो देखते हैं कि जो स्टेशन रहता है बहुत ज्यादा साफ रहता है और ये चीज देख के वो बहुत ज्यादा सरप्राइज हो जाते हैं। जो ट्रेन के कोचेज रहते हैं उस पे बड़े-बड़े अक्षरों में ग्रेटर बॉम्बे मेट्रोपॉलिटन रेलवे लिखा होता है और वहाँ पे जो स्टाफ होते हैं वो एंग्लो इंडियंस होते हैं और कुछ ब्रिटिश ऑफिसर्स भी होते हैं। स्टेशन पे उतरने के बाद प्रोफेसर गायतोंडे स्टेशन से बाहर जाते हैं और बाहर जाने के बाद उन्हें ईस्ट इंडिया कंपनी का हेडक्वार्टर दिखता है और वो बिल्डिंग वैसा ही होता है जैसा ब्रिटिश ब्रांड्स होते थे और ब्रिटिश बैंक होते थे। इनफैक्ट उनको ये भी पता था कि वहां पे फॉर्ब्स है और उस एरिया में ही उसका बेटा काम करता है। और चूंकि वो जब वहां पे जाते हैं तो पता चलता है कि उनके बेटे के नाम का कोई भी वहां पे व्यक्ति नहीं काम करता है। चूंकि रिडल को सुलझाने के लिए, जो उनके मन में रिडल रहता है उसको सुलझाने के लिए वो लाइब्रेरी जाते हैं और वहां पे जाके वो पानीपत के युद्ध के बारे में पढ़ते हैं। वहां पे पानीपत के युद्ध के बारे में पढ़ने के बाद उनको बहुत सारे डिटेल्ड इंफॉर्मेशन मिलते हैं जो कि उन्हें बताते हैं कि वाकई में उस युद्ध के दौरान क्या हुआ था। इसके बाद उन्होंने ब्रिटिश के रूल के बारे में पढ़ा कि जो ब्रिटिश रूल बनाए गए थे वो कभी भी इंडिया के लिए नहीं बनाए गए थे और ये पढ़ने के बाद वो कुछ ज्यादा ही सरप्राइज हो गए। लाइब्रेरी से वापस जब वो आए तो वो आजाद मैदान में गए और वहां पे उन्होंने ऑडियंस के साथ झगड़ा कर लिया और झगड़ा के बाद क्या हुआ कि उनको स्टेज से नीचे फेंक दिया गया। जैसे ही स्टेज से नीचे फेंक दिया गया तो चूंकि जो गायतोंडे साहब हैं यहाँ पे वो टाइम ट्रैवल का एक्सपीरियंस कर रहे होते हैं, वो उस एक्सपीरियंस से बाहर निकल जाते हैं और अनकॉन्शियस आजाद मैदान में पड़े रहते हैं। उसके बाद क्या होता है कि वो प्रोफेसर देश पांडे के यहाँ जाते हैं और वहां पे जाने का मेन मकसद होता है कि उनको एक्सप्लेनेशन चाहिए। क्योंकि वहां पे जाने के बाद वो बहुत सारी चीजों के बारे में उनको जानकारी प्राप्त होती है, बहुत सारा चीज उनको ज्ञात होता है कि हमारे सोच से परे भी बहुत सारी चीजें हैं। जिस रियलिटी में हम लोग रहते हैं उसका बहुत अलग अलग डायमेंशंस है। जो फिजिसिस्ट रहता है वो बिलीव करता है कि हमारे इस दुनिया के अलावा भी बहुत सारी दुनिया है। उन्होंने ऐसा इसलिए कहा क्योंकि ये हमारे थॉट और सेंस पे डिपेंड करता है। हमें पता है कि जितना हम सोच रहे हैं, जितना हम जानते हैं, उतनी ही दुनिया है। नहीं, फिजिसिस्ट के माध्यम से ये पता चलता है कि इस थॉट और अपने इस सेंस से बाहर भी बहुत सारी दुनिया है। और उसके बाद ये फिजिसिस्ट एक्सप्लेन करते हैं कि जो गैतोंडे हैं, ये दूसरे वर्ल्ड में ट्रेवल कर रहे हैं और इसका कारण ये है कि उनका एक्सीडेंट हो गया था और एक्सीडेंट के कारण वो कोमा में चले गए थे। चूंकि वो पानीपत के युद्ध के बारे में इसलिए बात कर रहे हैं कि जब उनका एक्सीडेंट हुआ तो उस समय जो उनके दिमाग में ख्याल चल रहा था वो पानीपत के युद्ध के बारे में चल रहा था और इसलिए वो इस एरा से निकल के उस एरा में चले गए और उनके माइंड सेट में उस एरा के प्रति बदलाव आ गया और फाइनली वो उसको कहते हैं कि वो टाइम ट्रैवल किए हैं, वो पास्ट में चले गए हैं। रियलिटी में ऐसा कुछ नहीं होता है, बस यही होता है कि प्रोफेसर गैतोंडे एक्सीडेंट की वजह से कोमा में चले गए होते हैं और ये सारी चीजें बस सोच रहे होते हैं। और यहाँ पे आपका ये स्टोरी समाप्त होता है। Thank you for watching. Please like, share and subscribe my channel Retro Studies.